वेल्कम टू आरेस्पी वर्ल्ड जोतिश आध्यत्म वास्तुई फैंक्सुई कलर एंस्टोन थेरिपी की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथी बेल आइकन को भी आन कीजिए वीडियो पसंद आये तो उसे लाइक कीजिए शेर कीजिए औ और हां कमेंट में अपनी बात जरूर लिखे थैंक्यू नमस्कार दर्शको आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मैं रभी पावार आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल आरेस्पी बल्ड पर और कुंडली देखना कैसे सीखें इसका आज हम चोथा पार्ट आपके देखना कैसे सीखें के पार्ट फोर पर जी हां तीन पार्ट तक हम सीख चुके हैं यह चोथा पार्ट है यहां पर आज हम सीखेंगे कुंडली के बारा भाव किसे कहते हैं बारा भाव मतलब की बारा भाव को बारा इस्थान भी बोला जाता है और बारा घर भी बोला जाता तो वो कौन से होते हैं हमको कुंडली में आज समझना है यह मैंने कुंडली बनाई हुई है आपके सामने जिसमें देखिए मैंने यहां पे नंबर्स लिखे हुए हैं एक से लेके 12 तक ग्रीन कलर से यह देखिए 123456789101112 यह जो मैंने 12 नंबर लिखे हैं इनहीं को 12 भाव बो बोला जाता है और 12 इस्थान भी बोला जाता है बहुत से लोग भाव उसके बाद घर उसके बाद इस्थान इस तरीके से इसको यूज करते हैं बोलना तो कुंडली में यह हो गए हमारे 12 भाव या 12 इस्थान या 12 घर आप देखिए इसके जश्ट नीचे मेंने एक और कुं लेंगे लेकिन देखिए यहां पर जब जो पहली कुंडली थी उसमें एक नंबर बीच में लिखा हुआ था जहां पर इस कुंडली में नो नंबर लिखा है ये देखे, जहांए मैंने Surya लिखा हुआ है, बीच में और यहांपे मैंने लिखा है 9 नमबर अब एब एक चीज़ समज़िए ये क्या है? यहांपे ये जो 9 नमबर, 10 नमबर, 11, 12 जो नमबर लिखे हुए है ये कुंडली के भाव, इस्थान या घर के नंबर नहीं है वो तो कुंडली में fix है मतलब मैं यही केना आप से चाह रहा हूँ कि कुंडली के जो 12 भाव है वो fix है वो कभी change नहीं होते है इसे मैं ऐसे समझाता हूँ, समझे कुंडली का ये जो घर है जब भी आप कुंडली बनाएंगे या बनियों या आपके पास आएगी तो इसको पहला घर बोला जाता है पहला भाव या इस्थान ये मैं पहली बता चुक हूँ है, तीनों चीज़े एकी है तो पहला भाव ये है दूसरा ये है तीसरा, चोथा, पांचवा, छटा, सातवा, आठवा, नवा, दसवा, क्यारवा और बारवा ये है कुंडली के बारा भाव अब यहाँ पे तो क्या हुआ कि ये जो नंबर आप देख रहे हैं ग्रीन कलर में ये बाव के नंबर नहीं है ये राशियो के नंबर है मैंने आपको बताया था ना बारा राशिया होती है तो कुंडली के बारा ही घर होते है और बारा ही हमारी राशिया होती है तो यहाँ पे ये बारा राशियो के नंबर है तो एक नंबर जो लिखा है सूर्य के साथ तो वहाँ पे क्या हुआ अगर आपको राशियों का क्रम याद हुआ होगा तो आप समझ जाएंगे बता देंगे यहाँ पे यह मेश राशी लिखी हुई है मैंने एक नमबर की दो नमबर पे क्या लिखा है ब्रशब राशी लिखी हुई है तीन नमबर पे मिथुन राशी, फौर्थ नमबर पे करक राशी, यहां पे पांचमे नमबर पे सिंग राशी, छटे नमबर पे कन्या राशी, साथमे नमबर पे तुला राशी, आठमे नमबर पे ब्रचिक राशी, नवे नमबर पे धनू राशी, दसमे नमबर पे मकर राश ग्यारा नमबर पे कुम राशी और बारा नमबर पे मीन राशी तो आप समझ गए कि यह राशियों के क्रम है ना कि भाव के भाव तो फिक्स रहते हैं अब देखिए यहां दूसरी चार्ट से आप समझ जाएंगे आसानी से यह जो मैंने दूसरा चार्ट बनाया हुआ है इसक द्धनू राशी है अब सीदी सी चीज है कि लगन भाव यह जो पहला घर है इसको लगन भाव कुंड़ी का बोला जाता है केंद्र यहां पर इसके अंदर जो राशी पड़ेगी उसके ठीक बाद वाली राशी अकले घर में आएगी तो नो यहां पर है तो दस ग्यारा बार एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ तो यहां पर क्या हुआ कि नो नंबर की हमारी जो है वो धनू राशी है तो धनू राशी के बाद 10 नंबर की मकर राशी हुई 11 नंबर की कुंब राशी 12 नंबर की मीन राशी एक नंबर की मेश राशी जो की इस कुंड़ी में पहल खर है के से हुआ एक दो टीन चार पांच तो यहां पे जो पंच वा घर इसमें एक नंबर की राशी आ स चैने क्टली ॐस चछ सीव्गर में आई च्रक राशी आई एक साथ वह गर के से उवा तो हैं यहां में यह जो कुंड़ी का दस्वा घर है अब यह दस्वा कैसे हुआ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस अब दस्वे घर में यहां पे कन्या राशी आ गई छे नंबर की उसके बाद ग्यारवे घर में देखिए साथ नंबर की तुला राशी आ गई और बारवे घर में यहां पे हमारी आ गई है ब्रच्चिक राशी जो की आठ नंबर पे आती है तो मुझे इस वीडियो में आपको खास चीच क्या समझानी थी कि जब भी आप यह नंबर डेले हुए देखें क कुडली में तो इसको घर मत समझ लेना कि यहां पे अगर नो लिखाए तो यह नववा घर है यहां पे दस लिखाए तो यह दस्वा घर है तो नहीं यह घर नहीं है भाव नहीं है कुडली के भाव कभी भी चैंच नहीं होते हैं वो तो फिक्स हैं कि यह पहला घर है तो हमे मिलेगी इराशिया चेंज होती रहती हैं उसी के अनुसार जो हैं ग्रह बेटते हैं इराशिया हमेशा आपको बदली हुई मिलेंगी लेकिन घर अपनी जगा कभी नहीं बदलते हैं ठीके इतना आप समझ गए होंगे आसानी से अब चलते हैं पहले वाले चार्ट पर पहली यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है कुंड ली के बारा भाव तो आप समझ ही गए अब यहाँ पर देखिये मैंने पहले नमबर पर क्या लिखा है गुरु सुरी सुरीज Then मैं समझाता हूं कि कुंड ली के किस घर को किस भाव को या इस्थान को कौन से ग्रह को ब्रह्मा जीने सोपा हुआ है कि आप इस घर की बाग दोर को संभालोगे मतलब उस घर का मालिक बनाया गया है अब देखिए पिछले वीडियोस में मैंने आपको ये बताया था कि ग्रहों को राश्यों का भी मालिक बनाया है अब इस वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कि ग्रह को कुंडल के भाओ का मालिक भी बनाया गया है अई बो केसे बने हैं तो समझे मैंने यहाँ पर लिखा ओवा है सारी चीज़े बिल्कुल हिंदी मे और चाफ क Arizona में कोंपे नंबर लिखा है तो यहाँ पर यह जो घर यह पार यह नंबर की तो राशी तो पहले घर का मालिक जो है ब्रह्मा जी ने सूर्य ग्रह को बनाया हुआ है सूर्य ग्रह को बोला है कि आप पहला घर समालोगे उसके बाद गुरू गुरू ग्रह अब देखिए यहां पर यह जो दूसरे नंबर का घर है इसको जो मालिक बनाया है वो बनाया है गुरू ग्रह को बोला है कि आप दो नंबर का घर समालोगे यह दो नंबर का घर तीसरे नमबर का घर समालने के लिए मंगल देब को यहाँ पर मालिक बनाया हुआ है उसके बाद चोथे घर को समालने के लिए यहाँ पर चंदर देब को मालिक बनाया है चोथे घर का अब एक चीज़ समझे यह चान नंबर लिखा है तो यह चान नंबर चोता घर नहीं है यह तो आप समझे गए होंगे आसनी से यह चान नंबर की तो करक राशी है यहाँ पे यह घर ही चोता है यहां के नंबर से आप कंफ्यूज नहीं होंगे मुझे लग रहा है अब आसनी से समझ गए होंगे आप सारी चीजे कि घर क्या होते हैं और कुंड़ी में पड़ी राशिया क्या होती हैं तो नंबर से अब आप कभी भी इसमें भी यहाँ पर गुरुदेव को मालिक बनाया गया है और उसके बाद चटे नंबर का जो घर है यहाँ पर मंगल देव को मालिक बनाया गया है इस घर का समालने को दिया गया ब्रह्माजी द्वारा साथवे नंबर का जो घर है उसको शुकर देव को मालिक बनाया गया है आटवे घर का मालिक शनी देव को बनाया है नवे घर का मालिक फिर से गुरुदेव को बनाया है दसवे घर को मैं आपको समझाता हूँ डिटेल में आप देखे कि आरवे नंबर का जो घर है इसको कौन से ग्रह को कौन से वाले ग्रह को किस भाव का मालिक बनाया है कुंडली में ब्रह्मा जी द्वारा अब एक चीज यहां पर समझिए आप आसानी से देखिए सूर्य, शुक्र, चंद्र और बुद्ध इनको तो एक-एक ही घर का मालिक बनाया है इनको बोला है आप एक एक ही घर समा लोगे ठीक है इसके बाद मंगल मंगल को दो घर दिये है पहला दिया है तीसरा घर दूसरा दिया है यहाँ पे छटा घर उसके बाद शनी शनी को यहाँ पे दिया है आठवा घर और एक दिया है बारवा घर उसके बाद गुरू, अब गुरू को समझिए, सबसे ज़्यादा घर गुरू के ही है कुंडली में, गुरू को आपने समझ लिया तो आप सब समझ जाएंगे गुरु को यहाँ पे दूसरा घर भी दिया है पाशवा घर भी दिया है नववा घर भी दिया है ग्यारवा घर भी दिया है और दसवे घर में भी गुरु बेठे हुए तो आप समझ सकते हैं कि गुरु की कितनी महिमा होती है एक, दो, तीन, चार, पाँच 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 ग्रहों के मालिक गुरु को बनाया गया है तो गुरुदेव की महीमा और उनका पद और उनकी माहनता को आप इस चीछ से समझ सकते है कि ब्रह्मा जी द्वारा गुरु ग्रह को बोला गया है कि आप कुंडली में पाँच ग्रह समालोगे पाँच घर समालोगे यहाँ पर तो गुरुदेव हमारे जीवन में होना कितना जुरूरी होता है इस बात का अंदाज़ा आप लगा सकते हैं बिल्कूल कुंडली के छोटे सवधारन से समझ लीजिए किसी भी ग्रह को पाँच घर नहीं दिये गए हैं सिरिफ गुरु को दिये गए हैं यहाँ पर तो विना गुरु के तो मोक्ष भी नहीं मिलता है और भगवान से बढ़कर गुरु होते हैं और मातापिता से बढ़कर गुरु होत ग्रुफ बहुत अच्छे होते हैं वोतीसाथविक होते हैं और हमेशा अच्छे करने वाले हुते हैं कबहुत कम बूरा करते हैं कुंडिली में गल्ती से घर होता है उस बात को वह बात अलग है अदर्वाइस शनी, गुरू, बुद्ध और मंगल पांच ग्रहों को इस घर का मालिक बनाया गया है अब कुछ तो कारण होगा अब आप देखेंगे अगर तो सूर्य का एक घर और बढ़ गया पहला भी सूर्य का है यहाँ पे दसमें भी सूर्य आ गया शनी का भी अब तीसरा घर हो गया यहाँ पे पहले से दो दिये हो गया थे यहाँ तीसरा भी आ गया गुरू का यहाँ पे यह पांचवा घर है और बुद्ध का तो यहाँ पे एक ही घर है बुद्धो को और क्यों बी कुडली में आप दिखेंगे नि बुद्ध मारा यहां फे पस एक ही ही घर में दिखेंगे और मंगल के भी दो घर बढ़िगा एका छटा गर एक तीसरा और यहां मंगल दसле में भी आगा यहां पर अब ऐसी क्या जुरुवत थी कि यहां पर पांच ग्रहों को मालिक बनाना भ्रम्मा जी को सही लगा उसका छोटा सा कारण है समझ लीजिए यह जो हमारा दस्वा घर है न यह कर्मिस्थान है कर्मिस्थान मतलब कि हम कर्म केसे करेंगे क्या करेंगे नोकरी करेंगे या व्यवसाय करेंगे समास सेवा करेंगे या कर्म ही नहीं करेंगे निकम में बनकर रहेंगे तो इस बात का अंदाजा लगाने के लिए इस बात को प्रायोगिक तरीके से प्रैक्टिकल तोर पे इसको करने के लिए यहां पे पांच ग्रहों को इस भाव का मालिक बनाना जरूरी था ऐसा क्यों है क्योंकि अगर सूर्य कोई वेक्ति अगर सरकारी नोकरी करता है तो सूर्य हर सरकारी चीज के कारक है मतलब कारण है सरकारी डिपार्टमेंट पूरा सूर्य के अंडर में ही होता है तो अगर कोई सरकारी नोकरी करेगा तो वो सूरी करवाएंगे यहां परी देखिए शूरी लिखा हुआ है उसके बाद कोई वेक्ति अगर प्राइवेट नोकरी करेगा कोई निचले दरजे का काम करेगा सफाई संबंदी काम करेगा वो चाहे गवर्मेंट में हो चाहे प्राइवेट में हो तो वो यहाँ पे शनी महराज करवाएंगे उसके बाद कोई वेक्ति अगर समाज सेवा करेगा या जोतिश का काम करेगा वास्तु का काम करेगा कोई धार्मिक क्रिया कलाप करेगा तो वो यहाँ पे गुरु महराज कराएंगे उसके बाद बुद्ध क्या कराएंगे बुद्ध यहाँ पे उस वेक्ति से व्यापार कराएंगे उसको एक सफल व्यापारी बनाएंगे और लास्ट में मंगल देव मंगल देव उस विक्ति को साहसी काम करवाएंगे साहस वाले जिसमें साहस की पराकर्म की जरुवत है जैसे की डॉक्टर बनना अब डॉक्टर बनना हर किसी की वसकी बात नहीं है क्योंकि उसमें बहुती चीर फाड करना पड़ती है ग्वाल देखना पड़ता है तो वो कमजोर दिलवाले नहीं कर सकते मझबूत दिलवालों का काम है वो उसके बाद पुलिस की कोई भी सर्विस डिफेन्स की सर्विस, आर्मी की सर्विस या ऐसा कोई भी काम जहां पे साहस की जरुवत पढ़ रही हो पराकर्म की जरुवत पढ़ रही हो तो वो मंगल देव कराएंगे तो इसलिए यहां पर जो है इस भाव को पांच ग्रहों को देना पड़ा कि अलग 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 ग्रह के साब से व्यक्ति अलग अलग प्रकार के कर्म करेगा यहां पर ठीक है इतना आप आशानी से समझ गए होंगे मैंने बहुती सरलता से आपको समझाने की कोशिश करी है अब नीचे आते हैं दूसरे चार्ट पर जो हमारी कुंडली दूसरे नंबर की बनी हुई है देखिए मैंने यहां पर एक चीज लिखी हुई है यहां पर आपको उपर लिखी हुई एक भी चीज नहीं मिल रही है स्रिप नंबर के अलाबा आपको देखिए यहां पर लिखावा है मैंने पहले ही जो घर है जो कुंडली का जो पहला घर है वहां पर मैंने आपको यहां पर लिखावा है केंद्र तिरकोन अब ये केंदर तिरकोन है क्या चीजी सी चीज है ये जो कुंडली के बारा भभाव है जिनको बारा घर कहा है जरूरी तो नहीं है कि ये बुरे के बुरे बारा घर अच्छे होंगे नहीं इसमें से कुछ घर अच्छे होंगे कुछ घर खराब होंगे जिनने हम अशुभू बोलते हैं और कुछ घर सम होंगे तो मैंने यहाँ पे देखी लिखा हुआ है आपकी सरलता के लिए आपकी सहजता के लिए कि कौन से घर यहाँ पे अच्छे हैं कौन से सम है और कौन से खराब घर है तो हम शुरुवात करते हैं यहां पे केंद्र से, अब केंद्र, केंद्र से ही समझ जाईए, अब सेंटर, इंग्लिज में केंद्र को सेंटर बोलते हैं, मतलब बीच का, तो यहां पे देखिए मैंने चार घरों में केंद्र लिखा हुआ है, यहां पे जहां पे 9 नमबर, 12 नम नमबर और छे नमबर डला हुआ है कि यह केंद्र का घर है कुंडली का पेला घर कुंडली का चोथा गर हम यहां पर समझ जाना 12 नमबर है तो यह बारवा घर नहीं है यह बारवी राशी घर तो यह चोथा है चोथा घर केंदर है, साथवा घर केंदर है और यहाँ पे यह दसवा घर केंदर है इन चारो घरों को स्थानों को केंदर भाव बोला जाता है और यह बहुत ही अच्छे घर होते हैं बहुत ही अच्छे अच्छे कारण यहां से पताचलते हैं, बहुत ही अच्छे चीज़े हमें जीवन में इनजी केंद्र के घरों से प्राफ्त होती है, वो क्या चीज़ें होती हैं, आगे की वीडियो से मैं आपको बताऊं साथ इसे अब आप यह समझ लीजिए कि यह जो चा गर केंदर का भी तिर्कौन का भी तिर्कौन केसे है ये तो देखिए तिर्कौन मैंने कुण्डली में और कहां पह लिखा हुआ है यहां पे यह लखा है मैंने तिर्कौन उसके बाद यह यहां पर मैंने लिखा है तिर्कौन अब यह तिर्कौन है क्या तिर्कौन मतलब ट्राइंगल सीधा ही जो शब्दे उसी से पता चल रहा है यह देखिए यहां से अगर देखेंगे तो यह हमारा ट्राइंगल बन गया ट्राइंगल मतलब तिरकौन तो इनको तिरकौन भावा बोला जाता है तो पहले घर को केंदर भी बोलेंगे क्योंकि ये बीच में भी आ रहा है और तिरकौन भी इसलिए बोलेंगे क्योंकि ये तिरकौन को भी बना रहा है तो तिरकोन कुंडली का पाच्वा घर तिरकोन केसे पाच्वा एक दो तीन चार पाँच एसे पाच्वा हाँ एक नमबर लिखा है तो पाच्वा नहीं यह तिरकोन और कुंडली का नववा घर यह भी तिरकोन केसे नववा यहां से गिनेंगे आप तो एक दो तीन चार पाँ 6-7-8-9 पांश नमबर लिखा इसलिए नमबर पांश नमबर कर चलिए छोड़ देते हैं तो यह नववा घर हो गया है यहां से गिनते हैं तो यह भी तिरकोन तिरकोन के जो घर है यह भी भूती शुभ माने जाते हैं हमें बहुत अच्छी अच्छी बढ़िया बढ़िया वाली चीजे प्रदान करते हैं जीवन में तिरकोन के घर बहुत अच्छे होते हैं तो केंदर के भी अच्छे हुए तिरकोन के भी अच्छे हुए अब देखिए त्रिक की मैं आपको लाज्ट में बताता हूँ अब आए ग्यारवे घर पे कुंडली का यहां से गिनेंगे तो यह ग्यारवा आएगा आप गिन लेना यहां पे मैंने लिखा शुबस्थान अब इनका नाम तिरकोन है इनका नाम केंदर है तो इनका भी कुछ नाम होना चीए तो यह है शुबस्थान मतलब यहां से अच्छी चीज़े देखी जाती है उसके बाद कुंडली का दूसरा घर यहां पे भी मैंने शुबिस्थान लिखा यहां से भी अच्छी चीज़े देखी जाती है उसके बाद यह वाला घर बज गया है हमारा यह वाला घर देखी मैंने क्या लिखा है सम और उसके निचे लिखा मैंने plus और minus अब ये घर क्या करता है कि इस घर में अगर कोई ग्र अश्युब होकर बेठा है तो वो घर हमें minus में ले जाएगा मतलब परेशान करेगा और भागदोर बढ़ाने वाला घर ये होता है और प्लस का क्यों है अगर मंगल देव ही इस घर में बेढ़ जाए क्योंकि मैंने आपको बताया था ना उपर की मंगल देव इस घर के सौमी होते हैं मंगल दे भी इस घर में बेड़ जाए तो वह हमारे लिए प्लस करते हैं मतलब हमारी भागदोड को कम करते हैं और शुब रिजल्ट जल्दी देते हैं इसके अलावा अगर कोई दूसरा भी शुब घर यहां पर बेड़ जाता है तो भी वह अच्छा ही करेगा यहां पर तो और एक राउंड बनाया है रेट कलर का इसका क्या मतलब है त्रिक का मतलब है त्रिक भाव त्रिक भाव और त्रिक को हम सरल भासा में समझें तो कुंडली का सबसे बुरा घर अशुब घर जिसको बोला जाएगा तो कुंडली का छटा घर आटवा घर और बारवा घर सबसे बुरा होता है, सबसे ज़्यादा हानी देने वाला होता है और परेशान करने वाला होता है इन घरों में कोई घर बेटता है तो हमें परेशान करता है ऐसा क्यों है? यहाँ पर एक छोटी सी चीज से समझ लीजिए आगे डिटेल में बताऊंगा आगे की वीडियोस में इस घर से हमें ब्याय और कर्ज प्राप्त होता है मतलब हम खर्चा करते हैं और कर्जा मारा बढ़ता है चटे घर से इसलिए इसको त्रिक बोला है रेट कलर का जो निशायन है वो है खत्रे का निशान इसलिए मने यहां पर रेट कलर का स्क्वेर बनाया है आठवा घर कुंडली का आठवा घर जो है मित्यू स्थान कहा जाता है उसे यहां से व्यक्ति की मित्यू देखे जाएगी कि वो उस व्यक्ति की जो है मोत होगी तो कैसे होगी या मित्यू ना भी हो तो मित्यू के समान उसको कश्ट जो मिलते हैं जीते जी जिसमें हम बोलते हैं कि जीवन जी रहे हैं लेकिन मरने के समान है इससे अच्छा तो होता कि हम मर जाते हैं तो यहां पे चीजे देखते हैं तो यहां पर बारवा घर भी जो हुआ वो कुंड़ी का खराब ही हुआ अच्छा नहीं हुआ खेर इस घर में अच्छी चीज भी चुपी है मोक्ष अगर किसी को मोक्ष मिलेगा तो इसको यह से देखा जाता है पर ज्यादा तर इस घर में जो एक खराब हैं तो यहां पर जो है यह घर आप समझी गए हैं कि कौन से अच्छे है कुणडली के घर और कौन से कुंडली के खराब घर है अब यह खराब को तो मैंने आपको बता दिया थोड़ोगा तो नहीं अप पर देखा जाता है यह जो है चोथा अगरिये सुख का स्थान यहां स यहां से हमारे जिंदगी के सुख देखे जाते हैं, उसके बाद यह जो सात्वा इस्थान है, यह हमारे वेवाईक जीवन का स्थान है, वेवाईक जीवन ही यहां से देखा जाता है, और यह हमारे कर्म इस्थान है, यहां से हमारे सारे कर्म देखे जाते हैं, उसके बाद यह एक जानकारी कुंडली के बारा भाव के उपपर की कुंडली के बारा भाव क्या होते हैं और वो किस प्रकार काम करते हैं हम मैंने देखिए नीचे यहां पर लिखा हुआ है पहले नंबर पर कुंडली के बारा घर मैंने आपको बता दिया है मालि कौन को ने बता दिये हैं कैंदर किसे कहिते हैं सब बता दिया गर में पड़ी राश्योंकी आपको बता दिया है जहां पर तीन लिखा के तो गर नहीं भोने साथ वह बासी के समझ कोशिश के प्रहिए फ्रीडियो में आपको आपको समूझाने की और नहीं समझ में आए कुछ प्रश्ण है तो आप एक चीज ये जान लीजी कि मुझे मेरे जो वाट्सअप नंबर है जो मेरे हर डिस्क्रिप्शन में हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा उस पर आप कमेंट करिए मेरे वाट्सअप नंबर पर पूछिए आपके कोई प्रश्ण हो तो यूटूब पर भी कमेंट करिए मैं वहां पर भी आपको जवाब दे दूँगा वाट्सअप पर भी कमेंट करिए और पूछिए अपने प्रश्ण जो भी आपके मन में उभर रहे हो जो आपको समझ नहीं आ रहा हो मैं उसको ब कि यह वीडियो पसंद आप को आया हो तो इसे लाइक किजिए से शेयर किजिए अपने वाटसवबुक कांटेक्स में इसे शेयर कीजिए औरों तक पोछाई है और चैनल पर पहली बार आएंस बिद्सक्राइब और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुंडली कैसे देखें पार्ट फाइप में तब तक के लिए थेंक यू बाई अगर आप भी अपनी जनम कुंडली बनवाना चाहते हैं या दिखाना चाहते हैं और ओरिजनल राशी रत्न व रुद्राक्ष खरिदना चाहते हैं तो हमारे वाटसप नंबर पे संपर्क कर सकते हैं धन्यबाद